साथियों, मुझे खुशी है कि इस बार इंडियन साइन्स कॉंग्रेस की थिम भी एक एशा विशा है जिसकी दुनिया में सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है विश्व का भविश्व सस्टेनेबल डेवलप्मेंट के साथ ही सुर्ख्शित है आपने सस्टेनेबल डेवलप्मेंट के विशे को विमेन एमपॉर्मेंट के साथ जोड़ा है मैं मानता हूँ कि व्यावारिक रुप से भी ये दोनों एक दुसरे से जुड़े हुए हैं आज देश की सोच केवल ये नहीं है कि हम साइंस के जरिये विमेन एमपार्मेंट करे बलकि हम विमेन की भागीदारी से साइंस का भी एमपार्मेंट करें साइंस और रिसर्च को नई गती दें ये हमारा लक्ष है अभी भारत को जी ट्वेंटी समू की अध्रिक्स्ता की जिम्यदारी मिली है जी ट्वेंटी के प्रमुक विशों में भी विमेन लेट डेवलोप्मेंट एक बड़ी प्राफ्विक्ता का विशय है बीते आठ वर्षों में भारत ने गवनेंस से लेकर सोसाइटी और एकोनमी तक इस दिशा में कई ऐसे असाधारन काम किये हैं जिनकी आज चर्चा हो रही है आज भारत में मुद्रा युद्रा के जर्ये छोटे उद्योगों और व्यवसायों में भागीदारी हो या स्टार्ट अप वर्ल में लिडर्शिप महिलाए हर जगह पर अपना दम दिखा रही है बीते आठ वर्षों में एक्स्ट्रा मुरल रिसर्च एंड डेवलोप्मेंट में महिला की महिलाओं की भागीदारी दो गुनी हुई है महिलाओं की ये बढ़ती भागीदारी इस बात का प्रमाण है की समाज भी आगे बढ़ रहा है और देश में साइंस भी आगे बढ़ रही है